हेलो फ्रेंट्स चलिए जटपट हम बनाते हैं धोकला मैंने एक कटोरी लगभग धाई सु ग्राम बेशन लिया है अब हम इसमें एक चमच नमक एड़ करेंगे और एक चमच चीनी एड़ करके इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम वेटर तयार कर लेंगे वेटर नात तो ज्यादा थीक होना चाहिए और ना वेशन का बेटर बन करके तैयार हो गया है अब हम इसमें आधा चमच इनो एड़ करेंगे इनो डालने से ये थोड़ा पेट के लिए सही रहता है और हमारा ढुकला भी बहुत कलपी बनता है एक पैन में हम थोड़ा सा तेल लगा करके उसे ग्रीस कर देंगे और उस के बाद ऊसमें सअरवेटर डाल देंगे कूकर लिया है कूकर में हमने एक से गलास पाइअ डाला है और उसमें एक स्टेंड भी रखेंगे जस पर हम अपना बर्तन रख करके स्टीम कर सके हैं अब अपने पैन को भी हम उस इस्टेंड पर रख देंगे कूकर का ढखकन जब लगाएंगे तो रबड और सीटी नहीं होनी चाहिए उसको हम निकाल देंगे और ढखकन को हम बंद कर देंगे और यह प्रकिरिया लगभग 20 मिनट तक चलेगी 20 मिनट बाद हमारा ढोकला बन करके तैयार हो जाएगा देखिए मैंने ढोकले को निकाल के रख लिया है यह बहुत ही फ्लपी बना हुआ है अब इसको हम चोकोर चोकोर पीसेज में कट कर देंगे अब हम एक छोटा पैन लेंगे उसमें वन टेबल स्पून हम तेल एड करेंगे तड़के के लिए एक चमच राई लेंगे और लंबे पीसेज में कटे हुए हम हरी मिर्स दो तीन लेंगे जब यहाँ चटकने लगेगा तब हम इसमें कड़ी पत्ता एड कर देंगे कड़ी पत्ता डालने से ढोखले का स्वाथ और ज्यादा बढ़ जाता है जब यह फ्राई हो जाएं तब इनमें थोड़ा सहम लगवग अधा ग्लास पानी एड कर देंगे फोटेबल स्पून इसमें हम चीनी आइड कर देंगे इसमें अभी थोड़ा उबाल आने तक हम इंतजार करेंगे जैसे ही उबाल आ जाएगा तो हमारा तड़का बन करके तयार हो जाएगा देखें उबालाना शुरू हो गया है अब हम गैस को बंद कर देंगे हमारा तड़का धोकले पर डालने के लिए पिलकुल तयार है मैंने पहले से ही जो धोकले कट करके रखे हैं उस पर यह तड़का हम चारो तरफ से अच्छी तरह से डाल देंगे तड़का लगाने के बाद धोकले का स्वाद और भी अच्छा हो जाता है और थोड़ा सा नमकीन और थोड़ा सा मीठा स्वाद भी आने लगता है अगर आपको मेरी रेसिपी फसंद आईए हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब माइ चैनल अगर प्लाइब माइ जा हुआए हो तो प्लाइब माइब माइब लागता है